बागलपुर के नातनगर थाना अंतरगत SS बाली का हाई स्कूल के सामने रेल्वे ट्रैक पर सोंवार को एक प्रेमी जोडा ने आपस में जम कर विवाद किया मामला प्रेम प्रसंग का है जहां सजोर थाना छेतर के राधानगर की लड़की दसमी की परिक्षा देने SS बाली का हाई स्कूल आई थी वही साजंगी निवासी उसका बॉइफ्रेंड परिक्षा के अंदर के बाहर रेल्वे ट्रैक पर लड़की का इंतजार कर रहा था रेल्वे ट्रैक पर ही मुलाकात के दौरान दोनों में कहा सूनी हो गई और लड़के ने लड़की को मारना सुरू कर दिया इधर दोनों के बीच हो रहे प्रेमिद को लड़की के भाई ने देख लिया जिसके बाद पासा पर लट गया जो बॉइफ्रेंड अब तक अपनी प्रेमिका को मार रहा था अब खुद प्रेमिका के भाई से मार खा रहा था बता दें की विवाद बढ़ता देख लड़की परिक्षा छोड़कर रेलवेड ट्रेक पर लेट गई जिसके बाद लड़की के भाई ने जम कर अपनी बहन को भी पीटा गटना पड़ता देख परिक्षा केंदर पर मौझूद महीला सिपाही की मदद से लड़की को परिक्षा केंदर लाया गया जहां कुछ देर बाद लड़की का बॉयफ्रेंड फिर से पहुँच गया और जम कर हंगामा करने लगा अंत में तंगा कर मौके पर मौझूद लोगों ने पागल प्रेमी को कबजे में लेकर नाथनगर थाना के हवाले कर दिया मिली जानकारी के मुताविक मामला प्रेम प्रसंग का बताया जा रहा है लड़की और बॉयफ्रेंड में साधी विवा करने की बात तैग हुई थी वोई बॉयफ्रेंड ने बताया कि चार वर्सों से उन दोनों के बीच प्रेम प्रसंग है आज मिलने बुलाया था जहां विवाद हो गया भागलपुर के सबवरिस्तित बिहार क्रिशी विश्विद्याले परिसर में तिन दिवसिय किसान मेला सवधान प्रशु प्रद्रशनी का समापन सोंवार को समारो पुरुवक किया गया समापन समारो की अध्यक्षता B.A.U. के कुलपती डॉक्टर D.R. सिंग ने की उन्होंने समापन करते हुए अतीतियों का स्वागत किया और आयोजन में शामील होकर इसे सफल बनाने के लिए सभी का आभार व्यक्त किया वहीं समारो में मुख्यती थी के रूप में थिलकमान जी भागलपुर विश्विद्याले के कुलपती प्रोफेसर जवाहर लाग एवं B.A.U. के प्रशार शिक्षांडर देशक डॉक्टर आरके सोहा ने मुझूद रहे इस दोरान क्रिशिव करन सांस्कृतिक कारिक्रम के अलावा मेला में भेतर प्रद्रशनी करने वाले स्टॉल और उत्रिष्ट एवं सम्मानित किसानों को परमान पत्र एवं मॉमेंटो देकर सम्मानित किया गया कारिक्रम को संबोधित करते हुए टीमबियू के कुलपती ने किसानों को देश के लिए सबसे अधिक महत्वपुर्ण बताया बिहार कृशिव श्विद्याले और यहां के कुलपती समित वग्यानिकों की खूब शरहाना की इधर कुलपती डॉक्टर डियार सिंग ने अपने सम्बोधन में खेती किसानी को उन्नत बनाने रोजगार के अफसर महिया कराने आत निर्वर्ता के लिए कई तरह के प्रशार्शिक्षान कारिक्रम चलाने महिला शरक्तिकरन वग्यानिकों की उपलवदी और कृष्टी के छेतर में अधिक सेधिक सेंख्या में युवाओं एवं महिलाओं को आगे आने की बात कही वही कारिक्रम को लेकर निर्देशक प्रशार्शिक्षा डॉक्टर आरके सोहाने ने कहा कि बी ए यू लगतार किश्टी और किसानों के हिट में कारिक्रम चलाती रहती है इसका परिणाम यह है कि काफी कम समय में बिहार क्रिशी विश्विद्याले ने कई बड़े और नए आयाम हासिल किये हैं उन्होंने कहा कि किसान मेला में करीब 200 कमपनी के अलावा कई अन्यतरह के श्टॉल भी लगाए गए साथी यहाँ पर पशू द्यान परद्रशनी के साथ अन्यक कई परतियोगिता भी आयोजित की गई जिसमें सामिल उट्रिष्ट किसानों, उद्दमियों एवं पेंटर्स को भी सम्मानित किया गया साथ ही उन्हों ने कहा कि किसानों को आत निर्भर बनाना और देश के युवाओं को किरसी के छेतर में जोड़कर रोजगार के साधन मुहिया कराना उन सभी का मुख्य उद्दे से है समापन समारों में पियारो डॉक्टर राजेश कुमार समेत काफी संख्या में विस्विद्याले परिवार के लोग अतीथी छात्र छात्र और पुरुश एवं महिला किसान मुझूद रहे बिहार किसी विश्विध्याले सवाओर के दोरा तीन दिवसी किसान मेला अबम पसुपरदसनी मेला बौधापरदसनी मेला लगा गया और इस विश्विध edyale के दोरा ना सिर्फiliz ट्रेंड ग्रेडिम्स पैदर किया जाते हैं बलकि साइंटिस्ट जो यहां के हैं वो किसी के देख लिजे उन सभी परदस्नियों को देख आप एक मातर एक लाइन में आप ऐसा कर सकते हैं कि उन लोगों ने इस बात की कोशिस की है कि नए टेकनिक्स के द्वारा नए मेथर्ड्स के द्वारा किर्सी की उत्पादक्ता को कैसे बढ़ाया जाए खुटपाजक्ता परहने के अलाबे सस्टनेबुल डेबलाप्मेंट का मतलब इस वास से हो कि वो जो फसल है या जो फ्रूट्स हम लोग खाते हैं वो ऐसे पैदा हो जिसका कि उसका भविस में आने वाली पिजियों पर उसका प्रभाब ना पढ़े ना बर्तमान पिजियों पर बढ़े तो कि बहुत सारे जो हम अनाज खाते हैं, फल फुल खाते हैं, सब्जिया खाते हैं, उनका दूस प्रभाव हमारे स्वास्त पर पढ़ता है, तो यह इन लोगों ने साइन्टिफिक मेथड से उसको कम से कम करने का प्रयास किया है। से साइन्टिफिक जिले से किसानों ने भाग लिया है, और हम यह डावे के साथ कह सकते हैं, कमसक्व पचाहँ जार किसानों ने इस मेले का भाग लिया है। और इस मेले में करीब 200 कंपणी और बिस्विध्याले भारती क्रिसियन सुन्थान परसत के संस्थान तथा हमारे वीसा है और बहुत सारी कंपणियों ने अपने तकनीक इस्टाल लगाए इस मेले में एक और हमने लगाया था नई सोच नई खोच जिसमें हमारे वैग्यानिको कि ने ने जोने जॉइन किया उन्होंने अपने आइडियाज यहां पे बताये थे कि उठीक आइडिया कैसे वह आने को पिरिश कि प्रदर्शनी के तीसरे और अंतिम दिन काफी संख्या में लोगों की भीड जूटी रही। खाने पिने के सावनों के स्टॉल भी लगाए गए थे जहां आये लोगों ने इसका लुफ्त उठाया। अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट, तुतलाहट या मूख बधिरता को लेकर चिंतित हैं। बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परिशान। तो चिंता छोड़िये क्योंकि अब भागलपूर में आ गया है इन सब का समाधान। निराला स्पीच एन हीरिंग क्लिनिक, ओडियोलोजी, स्पीच थेरेपी के साथ साथ, विश्वस्तरिये बेस्ट डिजिटल हीरिंग एड विद रिचार्जेबल एंड ब्लुटिथ फैसिलिटी। तो आज ही सुनने की जाज कराएं तथा सुनने की मर्शीन लगवाएं। प्रदीप कुमार जैन ने संस्थान का उधगाटन मंगलवार को प्रधानमंत्री के द्वारा किये जाने की बात कही। भागलपूर ट्रिपल एटी के डिरेक्टर ने कहा कि भागलपूर बिहार का पहला ट्रिपल एटी है जहाँ 2017 से अलग-लग विशयों का पठन पाठन शुरू हो गया है। उन्होंने कहा कि पच्चास एकल के एरिया में फैले इस संस्थान के केंपस में वर्कशॉप, गल्स हॉस्टल, व्वाइज हॉस्टल, रेसिदेंसियल केंपस के अलावा हर तरह की सुविधा उपलप्त है। साथ ही उन्होंने बताया कि यहाँ लैब, आईटी, केंप्यूटर साइंस, इंजिनियरिंग, इलक्ट्रोनिक्स इंजिनियरिंग और कम्पिटिशनल मैथमेटिक्स के अंडर ग्रेजवेशन एवं पोष्ट ग्रेजवेशन की पढ़ाई की जाती है। जबकि काफी कम समय में यहाँ पर प्लेस्मेंट रिकॉर्ड भी अच्छा रहा है। पचास एकड जमीन उकलब्द कराई थी और इस पचास एकड जमीन में यह ट्रिपल आईटी भागलपूर का कैमपस आज के दिन पूर्डूप से विक्षित हो चुका है। जायेगा। जब दिदिकेटेट जमीन पर अवर्म्राब प्राम्निस्टर श्री मोधिजी। and he will dedicate to this campus to the nation through online mode he will be present at Jammu and from there he will dedicate it or ismay amare chief minister shri nithish ji or rajpal shri rajendra lekar ji bhagalpur sultana ganjj ke ajgabinath dham me maha shivratri ko lelaykar s.p. singla company ke dwaran ajgabinath dham mandir ke shondri karan ki tayyari yud-dastar par ki jara hi hai isko lelaykar s.p. singla company ke karmiyau nne thana dhyaaks priya rinjan ke saath samwar ko ajgabinath dham mandir ka jaya jaliya isdaoran company ke alokkumar jha nne bataya ki maha shivratri ko lelaykar mandir ka shondri karan jari hai isbaar 200 feet ka dharmadu ajtri shul ewom anye rang virangi light laga kar mandir ko bhavya tariqe se sajaya jayega bhagalpur sultana ganj railway station par 4-3 mango ko lelaykar adivakta raja kumar ebam samashevi chandran vidyarthi amaran anshan par 5 dhin se bäťe hai पर abtak na toh koji railway ke adhikari और nahi kisi jen prati nidhi nne iski sudhli hai samwar ko mahiila waat varsat sarita devy, irina devy, radha devy ebam roovi devy nne adivakta ki mango ko jayaj bataate hohe rail vivaak ke adhikari, bihar sarkar evam kendr sarkar se 4-3 mango ko lelaykar jam kar pradrashan karte hohe mango poora karne ki baat kahi sathhi gongres ke pradish delicate vinaish sharma nne kaha ki yadhi adhivakta ki mango ko jalda poora nahi kiya gaya toh ugra anndolan kiya jayega izdarhan vart parsat, vivuti yadav, puru vart parsat, ramayan gupta, nilam devy, devyish paddar, sait, annya samas sevi moji utrahe